नमस्कार, मैं प्राची सिंह और आप देख रहे हैं Dilli24. रेव के गेम में फंस गए हैं फेमस यूट्यूबर elvish yadav. जी हां, Elvish के ऊपर यह आरोप है कि वो इलीगल तरीके से रेव पार्टी ऑर्गेनाइज कराते थे। उनके ऊपर सांप का जहर लेने, सांप का इलीगल तरीके से वीडियो बनाने का संगीन आरोप लगाया गया है। नोएडा के सेक्टर 49 में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है और Elvish के 5 साथियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। हम आपको बता दें, यहां से 9 जहरीले सांप, 20 एमएल का स्नेक वेनम पाया गया है जो कि Elvish के साथियों से मिला है और उनका सीधा ये बताना है कि वो ये स्नेक वेनम Elvish को सप्लाई करते थे। मेनका गांधी के फाउंडेशन ने इसे बड़े ही समझदारी से जाल बिछाकर Elvish के इस गिरोह को धर दबोचा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि ये बात कितनी सच्ची है और कितनी झूठी।
ये सांपों को बेचते हैं और सांप का वेनम बिकवाते हैं ड्रग्स के तौर पर। फिर हम लोगों ने कांटेक्ट किया उन्हीं गिरोह के लोगों को, उन्होंने भी नाम लिया आ, इसी यादव का। और फिर हम लोगों ने बात की उनसे और एक कहा कि हम रेव पार्टी बना रहे हैं, उसमें हम चाहिए कि आप लोग अपना ये ले आए। उन्होंने पहले परख लिया, ये नहीं कि अपने आप आए अंधे, पहले देखा कि ये सही है कि वो पकड़े जाएंगे कि नहीं, क्योंकि उनको भी मालूम है कि क्रिमिनल काम कर रहे हैं। उसके बाद ये आए, तब तक हम लोगों ने पुलिस को और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को बुलाया और सबके सामने ये पकड़े गए। इसमें 11 सांप मिले, पाइथन्स और कोबरास, और स्नेक वेनम भी मिला है। नहीं, इन सबको तो जेल जाना चाहिए और जो इन गिरोह का जो सब लोग कह रहे हैं मालिक है, इसको भी तो जेल जाना चाहिए।
आखिर कौन है elvish yadav? Elvish एक फेमस यूट्यूबर है। जी हाँ, यूट्यूब के दुनिया के जाने माने ये शख्स हैं जिसके लाखों फॉलोअर्स हैं। हाल में ही Elvish यूट्यूब से हटकर Bigg boss में नजर आए थे। Bigg boss ओटीटी में आने के बाद Elvish का जलवा देखने वाला था, जहां पर उनके सिस्टम से पूरा भारत हिल गया, लेकिन आज Elvish का सिस्टम खुद ही हिल गया है। Elvish ने Bigg boss को जीत कर इतिहास रच दिया, क्योंकि वो यूट्यूबर पहले बने जो कि Bigg boss ओटीटी के विनर थे। तो चलिए आपको बताते हैं कि Elvish के ऊपर किन-किन धाराओं के तहत मुकदमा किया जा सकता है।
वन जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत सेक्शन 9, सेक्शन 39, सेक्शन 48 ए, सेक्शन 49, सेक्शन 50 और सेक्शन 51 लग सकती है।
आखिर ये रेव पार्टी क्या है? दरअसल 90 के दशक से ही इस तरीके की पार्टी का चलन काफी आम हो गया है। रेव पार्टी में उस हर तरीके की नशीली पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है जो कि आमतौर पर मिलना नामुमकिन है। और यहाँ पर जाने के लिए युवा लगभग लाखों रुपए खर्च करते हैं, उसके बाद जाकर उनके सामने वो सारी नशीली पदार्थ परोसी जाती है।
आखिरकार ये Snake Bite काम कैसे करता है? दरअसल पहले इसको लेने वाला व्यक्ति सांप के सर पर टैप करता है, जिसके बाद वो उसको अपने इतने करीब लाता है ताकि वो वहां से आसानी से उसे डस ले। शुरुआत में तो लोग इसे अपनी छोटी उंगली या पैर की उंगलियों पर लेते हैं, लेकिन धीरे-धीरे इसे अपनी होठ और जीभ पर लेना शुरू कर देते हैं। उसके बाद लोग इतने नशे में चले जाते हैं कि लगभग 18 से 20 घंटे तक इसका नशा होता है और लोग उस बीच में लगातार सोते रहते हैं। तो इसका नशा इतना गहरा होता है कि आपको कोई होश नहीं रहेगा कि आप क्या कर रहे हैं, आप जाग रहे हैं, आप सो रहे हैं। ये नशा इतना खतरनाक है। तो elvish yadav की ऐसी तमाम अपडेट्स से जुड़ी जानकारी के लिए देखते रहिए Dilli24। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।